सखियों, आज हमारा क्लास का सातवां दिन है। आज की क्लास में हम सीखने वाले हैं two piece katori का डायग्राम। तो देखिए, हमने यहाँ पे बोर्ड पे बना लिए हैं पहले से, अब हम विस्तार पूर्वक समझेंगे। देखिए, जो साइज हमने लिया है थर्टी एट साइज का लिया है, अड़तीस साइज हमने लिया है। तो अड़तीस साइज का बैक हमने यहाँ पे बनाए हैं और इसका लंबाई हम देखेंगे अड़तीस साइज में हमें कितना लंबाई रखना है। तो हमारा जो तैयार लंबाई है चौदह इंच है, तो हमने यहाँ पे पंद्रह इंच लिए हैं। देखिए, यहाँ से हमारा पंद्रह इंच आ रहा है, तो यहाँ पे हम पंद्रह इंच लिखेंगे। आपको एक इंच प्लस करना है बैक पार्ट में। आप देखिए यहाँ पे शोल्डर, यहाँ से यहाँ आपको शोल्डर लेना है, शोल्डर आपको पाँच इंच लेना है, तो यहाँ पे हम पाँच इंच लिखेंगे। और यहाँ पे हमारा दो इंच है, ये शोल्डर की जो पट्टी है वो तीन इंच की है, तो हमने यहाँ पे तीन इंच लिया है। अब देखिए हमारा आर्म होल है, तो आर्म होल हम साढ़े पाँच रखेंगे, तो यहाँ पे साढ़े पाँच इंच लिखेंगे। और यहाँ पे जो हमने शेप दिए हैं डेढ़ इंच का शेप है, तो यहाँ पे हम डेढ़ इंच रखेंगे। अब बारी आती है हमारा चेस्ट का, तो चेस्ट हमारा अड़तीस है, अड़तीस का चौथा भाग कितना होता है साढ़े नौ, तो यहाँ से हम साढ़े नौ इंच पे निशान लगाएंगे। देखिए साढ़े नौ इंच है और यहाँ पे हमारा डेढ़ इंच की मार्जिन है, तो यहाँ पे टोटल हमारा ग्यारह इंच है। तो देखिए यहाँ पे हमारा आ गया फिटिंग साढ़े नौ, तो हम यहाँ पे साढ़े नौ लिखेंगे। और यहाँ पे हमारा डेढ़ इंच मार्जिन, ये डेढ़ इंच हमारा मार्जिन है। देखिए एरो का निशान हमने दिया है, तो यहाँ पे हमारा डेढ़ इंच मार्जिन हो गया। और जैसे अब यहाँ पे हम कमर नापेंगे, कमर हमारा जो है बत्तीस है, अड़तीस का चेस्ट है और बत्तीस का कमर है। तो आपका जो भी कमर रहेगा, हम तो हमने आपको बता दिए हैं, कमर हमारा एक दो इंच का फर्क रहता है। तो देखिए कमर हमारा बत्तीस है, बत्तीस का चौथा भाग कितना आता है आठ, उसमें हम एक इंच प्लस करेंगे तो नौ होगा। देखिए यहाँ से हम नौ इंच पे निशान लगाएंगे, तो यहाँ से हमने नौ इंच लिए हैं टोटल। और देखिए यहाँ पे हमने एक इंच प्लस किए हैं। तो देखिए कमर जो हमारा है बत्तीस इंच का है, कमर हमारा जो है बत्तीस है, तो उसका चौथा भाग आता है आठ, तो आठ में हम एक इंच प्लस करेंगे तो कितना हो गया नौ, तो यहाँ पे हम नौ इंच लिखेंगे। और यहाँ पे हमने टक्स लगाए हैं, तो टक्स जो है इसका हाफ कर लेना है आपको, नौ इंच का हाफ कर लेना है। इस प्रकार नौ है तो उसका हाफ हमारा साढ़े चार आया, तो हमने यहाँ पे साढ़े चार पे निशान लगाए और यहाँ से साढ़े चार लिए और यहाँ पे हमने आधा आधा इंच लिए हैं। ये हमारा पूरा एक इंच है और ये जो लेंथ है इसकी लंबाई है साढ़े चार इंच है, तो हमने यहाँ पे साढ़े चार लिख दिए। और ये जो यहाँ पे गैप है ये हमारा है आधा आधा इंच, ये हमारा आधा आधा इंच है, तो आधा आधा इंच लगेगा हमारा टोटल एक इंच होगा। तो यहाँ पर हमारा ये बैक पार्ट तैयार हो गया। अब देखिए अब हम चलते हैं फ्रंट पार्ट समझेंगे। देखिए हमने यहाँ पे बैक पार्ट समझ लिए, अब हम समझेंगे फ्रंट पार्ट। तो हमारा ये जो फ्रंट पार्ट है, जब हम two piece katori का फ्रंट पार्ट बनाते हैं तो उसमें हम एक इंच माइनस कर देते हैं। जैसे कि हमने चौदह इंच लिया था, बैक तैयार हमारा चौदह इंच है तो उसमें हमने एक इंच प्लस किए पंद्रह हो गया, तो इसमें हमने एक इंच मार्जिन मिलाए। जब हम two piece katori का डायग्राम निकालते हैं तो वहाँ पे एक इंच माइनस कर देते हैं। जैसे कि हमारा चौदह तैयार है तो उसमें आपको एक इंच माइनस कर देना है, तो यहाँ से हमने तेरह लिया है। तो देखिए आप यहाँ पे हमने तेरह इंच लिए, तो यहाँ पे हमने निशान लगा दिया पहले से, तो यहाँ पे हम तेरह इंच लिखेंगे। अब देखिए यहाँ पे ना जब हम two piece katori बनाते हैं तो आपको एक इंच मार्जिन छोड़ देना है, आगे की तरफ आपको एक इंच मार्जिन छोड़ना है। और जैसे कि हम जब कटोरी बनाते हैं उसमें डेढ़ इंच छोड़ते हैं, two piece katori में आपको एक इंच मार्जिन छोड़ना है। एक इंच मार्जिन छोड़ के उसके बाद डायग्राम बनाना है। देखिए हमने यहाँ से एक इंच छोड़ दिए हैं, इसके यहाँ से हमने डायग्राम तैयार किए शुरू किए हैं। तो देखिए यहाँ पे हम शोल्डर कितना लिए हैं, पाँच इंच, तो हम यहाँ पे पाँच इंच पे निशान लगा देंगे। आर्महोल हमने लिया है साढ़े पाँच, जैसे कि हम बैक पार्ट में लिए थे उसी प्रकार से हमने फ्रंट पार्ट में लिए हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारा ये दो इंच गला हो गया और ये हमारा यहाँ से आर्महोल टोटल पाँच इंच है और ये जो शोल्डर है हमारा ये तीन इंच है। अब देखिए यहाँ से चेस्ट, तो हमें चेस्ट चेस्ट का चौथा भाग लेना है। जैसे कि हमारा थर्टी एट का चेस्ट है तो उसका चौथा भाग कितना आएगा, साढ़े नौ, तो यहाँ पे हम साढ़े नौ लिखेंगे, ये साढ़े नौ इंच हुआ। और यहाँ पर हमारा ये डेढ़ इंच की मार्जिन है, ये डेढ़ इंच की मार्जिन हो गई। अब देखिए यहाँ से हमारा ये ये जितना हमारा ऊपर रहता है सेम हमारा नीचे रहता है। जैसे कि यहाँ साढ़े नौ, यहाँ पे डेढ़ इंच, यहाँ पे कुछ कम नहीं होगा। अब देखिए यहाँ से आपको पाँच इंच लेना है। देखिए यहाँ पे जो हम शेप देते हैं कटोरी का, यहाँ से आपको पाँच इंच लेना है। पाँच इंच आप ले लिए। तो यहाँ से देखिए यहाँ से हमारा एक जैसे चेस्ट का चौथा भाग जितना आता है वहाँ पे आपको एक सेंटर लेना है, यहाँ पे लाइन आपका जितना भी चेस्ट का चौथा भाग आता है, जो भी साइज बनाते हैं तो उसका चौथा भाग ले, लेके यहाँ पे इस प्रकार से सीधा लाइन खींच देना है आपको। तो ये इस प्रकार से लाइन खींचा जाता है। और यहाँ पे देखिए कटोरी, ये कटोरी का जो हमने घेर डाला है साढ़े छः इंच डाला है, तो यहाँ पे हम आपको दिखाएंगे। तो यहाँ से हमने साढ़े छः इंच लिया है, तो ये आपको यहाँ पे साढ़े छः इंच हम लिख दे रहे हैं। जो कटोरी का जो घेर होता है तो यहाँ पे साढ़े छः इंच है। आपका भी कटोरी जो तैयार रहेगा देखने का छः इंच तैयार है, तो आपको यहाँ से यहाँ तक छः इंच लेना है और इसको इस प्रकार से गोलाई का शेप देना है। अगर साढ़े छः है तो जैसे कटोरी छोटी बड़ी रहती है, साइज भले सेम हो लेकिन कटोरी भी कभी-कभी चेंज रहता है, किसी का हैवी चेस्ट रहता है, किसी का नॉर्मल रहता है। इस प्रकार से आपको लेना है। यह कटोरी का घेर होता है। जैसा हम कटोरी बड़ा डालेंगे तो हमारी कटोरी बड़ी होती है, अगर हम कटोरी छोटा डालेंगे तो हमारा कटोरी का घेर छोटा होता है। तो देखिए इस प्रकार आप समझ गए। तो यहाँ से आपको साढ़े छः लेना है और यहाँ से इस प्रकार से पाँच लेके इसको गोलाई से इसमें मिला देना है। तो इस प्रकार से आपका ये गोलाई बन गया। अब देखिए यहाँ से जो हमने बताया आपको चेस्ट का चौथा भाग, आपका जो भी चेस्ट का चौथा भाग आ रहा है वहाँ पे एक निशान लगाना है, इस प्रकार से लाइन को ड्रॉ कर देना है।
तो यहाँ से आपको सेंटर पे निशान लगाना है, ये लाइन को सीधा करना है। तो जो हम छोटी कटोरी निकालते हैं उसको शेप दिया जाता है, वो उसका जो हमारा जो कटोरी उभार आता है तो उसको राउंड में ऐसा होना चाहिए। तो राउंड में कैसे होगा, तो यहाँ पे आपको पौना इंच का मार्जिन ऊपर लेना है। तो यहाँ पे हम लिख दे रहे हैं, तो ये यहाँ से यहाँ आपका पौना इंच होना चाहिए और सेम यहाँ पे भी इस प्रकार से, तो यहाँ पे भी पौना इंच हो गया। तो ये पौना इंच, ये पौना इंच पर यहाँ पे आपको यहाँ का यहाँ का पूरा सेंटर लेना है। देखिए ये लाइन हमने ले ली, जो एक इंच बढ़ाए थे तो ये हमारा इसमें मिला देना है आपको, और यहाँ से गले की तरफ से इस प्रकार से ये मिला देना है। तो एक इंच हमारा यहाँ पे मार्जिन बढ़ गया। तो इसका यहाँ से यहाँ का दोनों को आपको सेंटर लेना है। सेंटर लेने के बाद इस प्रकार से गोलाई का शेप दे देना है। तो देखिए हमने यहाँ पे गोलाई का शेप दे दिए हैं। अब देखिए अब ये चीज रह गया, तो यहाँ से आपको ये आधा इंच यहाँ पे कम कर देना है। यहाँ से हमने जो हमने एक इंच माइनस किया था, जो double katori फ्रंट पार्ट हमारा है, जैसे कि हम फ्रंट पार्ट में हमने बताया ना, जितना भी आपका ब्लाउज तैयार रहेगा उसमें एक इंच माइनस करके डायग्राम निकालना है। तो आपको यहाँ से एक इंच नीचे आना है और यहाँ से ऊपर से आधा इंच कम कर देना है, यहाँ से आधा इंच कम करना है और यहाँ से एक इंच आपको नीचे आना है। कितना आना है, एक इंच। हम यहाँ पे एक इंच लिखेंगे। तो अब देखिए ये यहाँ से यहाँ पे जितना भी आपका सेंटर आएगा वहाँ पे एक निशान लगाना है। यहाँ से आपका ये सीधी लाइन जाएगा और यहाँ से आपका योक का शेप जाएगा, क्योंकि हमारा यहाँ पे योक लगेगा। तो यहाँ से लेके यहाँ तक आपका जो भी सेंटर आता है हम दिखाएंगे आपको कितना आ रहा है। तो ये देखिए यहाँ पे साढ़े सात आ रहा है, तो साढ़े सात का हाफ कितना होगा, पौने चार। तो पौने चार यहाँ हमारा आ रहा है, यहाँ से आपको पौने चार एकदम सीधा लाइन लेना है। फिर यहाँ से आपको इस प्रकार से शेप देना है। तो यहाँ पे जो हम एक इंच का जो गैप का शेप दिए, तो जो हम योक पट्टी बनाते हैं तो एक इंच हमारा जो योक है यहाँ पे अटैच होता है, तो ये हमारा लेवल में हो जाता है। तो इस प्रकार से एक इंच को आपको ऊपर से शेप देना है और एक इंच यहाँ नीचे से बढ़ा देना है। तो इस प्रकार से हमारा ये कटोरी बन के तैयार हुआ। अब देखिए ये जो कटोरी हमारा निकलता है उसको हम बढ़ाते हैं, तो हमें क्या क्या चीज़ बढ़ाना होगा, तो यहाँ पर हम छोटा सा एक आकार बनाते हैं। इस प्रकार से ये वाला कटोरी का आकार बनाएंगे। ये देखिए ये कटोरी हमारा बन गया। तो ये जो कटोरी पेपर पे कट के निकलेगा तो ये कटोरी को बढ़ाया जाता है। तो बढ़ाते कहाँ से हम, यहाँ से आपको आधा इंच इस प्रकार से ऊपर जाना है और यहाँ से आधा इंच, तो इसको हम राउंड में इस प्रकार से गोलाई देते हुए यहाँ पे बढ़ाना है। तो ये कटोरी हमारा इस प्रकार से बढ़ता है। अब देखिए ये जो चीज़ है ये भी हमारा बढ़ता है, तो ये कैसे बढ़ेगा, देखो जब आपका ये कटिंग होगा तो ये, ये वाला पेपर यहाँ पे जो अपना आपका बचेगा ये निकल जाएगा, आपको मिलेगा क्या, ये चीज़ मिलेगा और यहाँ पे ये चीज़ मिलेगा।
ये अपना कट के निकल जाएगा। ये जब कट के निकल जाएगा, जब हम दोनों पार्ट को जोड़ते हैं तो हमारा जो ऊपर कटोरी ऊपर आता है, मतलब उभार आता है। तो अब देखिए, अब ये चीज़ हमको बढ़ाना है नीचे से। देखिए ये लाइन हमारा इस प्रकार से सीधा जाएगा। देखिए ये चीज़ हम बना रहे हैं आपको। आपका जो भी रहेगा यहाँ पे इस प्रकार से जो आपका ये कट के निकलेगा, देखो यहाँ पे योग का है। अभी इसको हम एक बॉक्स बनाएंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे ये बॉक्स बना दिए हैं। तो देखिए हमको इसको नंबर डाल देते, ए पार्ट हो गया और ये हमारा बी पार्ट हो गया। तो इसी प्रकार से ए पार्ट को आपको क्या बढ़ाना है, यहाँ पे साइड में आपको आधा इंच बढ़ाना है। और यहाँ पे देखिए अब ये जो बी पार्ट हमारा है, अब देखिए ये तो इस प्रकार से हमने बॉक्स बनाया। अगर यहाँ से आप निकालते हैं, देखिए ये हमारा दूसरा पार्ट है, यहाँ पे बी नंबर है, ये हमारा ए हो गया, ये पहला पार्ट है, ये दूसरा पार्ट है इसके नीचे का। तो देखिए ये जैसे कि यहाँ योग का शेप दिए है, जब ये आपका पार्ट निकलेगा, यहाँ पर हम एक योग का थोड़ा शेप देंगे, आपको समझ में आएगा। तो ये देखिए यहाँ से इस प्रकार से हमारा योग का शेप हो गया। अब देखिए यहाँ पे इसका सेंटर लिया जाता है, तो इसको सेंटर कैसे लेंगे, जब ये पार्ट निकल जाएगा आपका तो इसके यहाँ पे साइड में एक इंच बढ़ाना होता है। अभी आप देखिए यहाँ पर हमने एक इंच बढ़ाए थे, यहाँ पे ये पार्ट को हमने आधा इंच बढ़ाए, ये कटोरी हमारा परफेक्ट हो गया। अभी हमको इसको बढ़ाना है एक इंच। आप ध्यान रखिए जो हमने एक इंच छोड़े थे, एक इंच हमारा इसमें ऐड हुआ है। अब एक इंच हमें साइड से निकालना होगा। तो देखिए यहाँ से एक इंच आपको साइड से लेना है, इस प्रकार से हम देखिए ये ये जो मार्जिन है ये तो इसमें ऐड हो गया है और यहाँ पे एक इंच हम बढ़ा दिए हैं। तो दोनों का सेंटर लेना होता है, मतलब यहाँ से यहाँ पर कितना आ रहा है उसका हाफ लेना है। तो यहाँ पे इसका हाफ लेना है, फिर यहाँ से इस प्रकार से लाइन खींच लेना है, फिर यहाँ पे एक एक इंच का आपका टक्स लगेगा। ये देखिए एक एक इंच का टक्स लगेगा। अभी वो भी हम आपको बताएंगे ये हमारा जो दो इंच का टक्स लगा कैसे लगा। हमने यहाँ पे एक इंच बढ़ाए थे पहले से और एक इंच हमने यहाँ पे साइड में ले लिए, तो ये हमारा हो गया दो इंच। तो दो इंच का हमारा यहाँ पे पहले सेंटर ले लेना है यहाँ से यहाँ का, और फिर यहाँ पे एक निशान लगाना है ऊपर तक। फिर इसके बाद एक इंच यहाँ से एक इंच यहाँ से, इस प्रकार से आपको निशान लगा लेना है। तो जब हमारा एक इंच ये दबेगा तो हमारा ये परफेक्ट होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा ये छोटी कटोरी निकल के बड़ी कटोरी बनती है। तो इसको हम अगले वीडियो में कपड़े पे भी दिखाएंगे और अच्छे से दिखाएंगे। यहाँ पे इसलिए डायग्राम आपको लोग को बताते हैं कि ताकि आप लोग ये डायग्राम बना के न्यूज़पेपर पे प्रैक्टिस कीजिए। तो वहाँ यहाँ इतना आपको थोड़ा समझ जाएगा। तो हम कपड़े पे भी कटिंग दिखाते हैं कि इस पे कैसे कटिंग होगा, ठीक है। तो यहाँ तक आप समझ गए। तो ये कटोरी, यहाँ कटोरी आपको साइड में बढ़ाना है और ये भी साइड में बढ़ाना है। बढ़ाना कितना है, यहाँ पे आपको आधा इंच बढ़ाना है और यहाँ पे आपको एक इंच बढ़ाना है। अब देखिए अब इसके नीचे हमारा योक लगेगा, तो यहाँ से आपको चार इंच लेना है लंबाई में और यहाँ से आपको तीन इंच लेना है। तो ये देखिए यहाँ से हमने बॉक्स बना लिए हैं।
तो देखिए अभी हम आपको दिखा रहे हैं। कमर हमारा कितना था? बत्तीस। तो बत्तीस का चौथा भाग हो गया आठ। आठ में हम डेढ़ इंच मार्जिन मिलाएँगे तो साढ़े नौ। तो यहाँ पे देखिए हमारा ये साढ़े नौ इंच है और यहाँ से हमारा ये चार इंच है और यहाँ से हमारा ये तीन इंच है। यहाँ पे चार रहेगा, यहाँ पे तीन। तो इस प्रकार से हमें शेप देना होता है। जो हमारा यहाँ पे योग का शेप गया है, एक इंच कम हुआ है, यहाँ से देखो एक इंच यहाँ पे है तो एक इंच हमारा यहाँ पे कम हो गया है। इस प्रकार से हमने राउंड शेप दिए और ये योग हमारा यहाँ पे जोड़ेंगे तो ये हमारा परफेक्ट होगा। देखिए ये जो double katori है थोड़ा कठिन लग रहा है, लेकिन इसकी जो ब्लाउज बन के आती है एकदम परफेक्ट फिटिंग आती है, बहुत अच्छी ब्लाउज बनती है। तो देखिए यहाँ पर हमने double katori सीख गए, योग भी सीख गए। अब हम आपको स्लीव्स के बारे में बताएंगे। तो अब हम स्लीव समझेंगे। देखिए यहाँ से यहाँ जो हमारी लंबाई है ये चेस्ट का चौथा भाग लिया जाता है। तो यहाँ से हम साढ़े नौ इंच लेंगे, चेस्ट का चौथा भाग। आप जो भी साइज के स्लीव्स बनाते हैं चेस्ट का चौथा भाग लेना है। देखिए यहाँ हमने साढ़े नौ लिख लिए और यहाँ पे ये जो हमारा लेंथ होता है तो इस प्रकार से लेना है। तो हमने यहाँ पे ये लंबाई छः इंच लिए हैं, तो हमारा ये जो तैयार होके आएगा पाँच इंच पे स्लीव तैयार होगा। देखिए छः इंच है तो जो तैयार होगा हमारा वो पाँच इंच होगा। तो यहाँ से भी छः लेना है और यहाँ से भी छः लेना है। तो यहाँ से छः, यहाँ से छः और इस प्रकार से साढ़े नौ, ये हमारा बन गया बॉक्स। तो इस प्रकार से आपको बॉक्स बना लेना है। जब आप न्यूज़पेपर पर प्रैक्टिस करते हैं, बहुत बहनें को आता नहीं कि हमें स्लीव्स अच्छे से समझाइए। तो देखिए इस प्रकार से आपको न्यूज़पेपर लेना है फोल्ड, मतलब बंद घड़ी की तरफ से। तो इस प्रकार से लेंगे तो चेस्ट का चौथा भाग पर निशान देना है आपको और यहाँ पे लंबाई कितना लेना है, इस प्रकार से आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको आ जाएगा। आप देखिए अगर हमारा छोटा स्लीव्स रहता है तो हमें यहाँ पे ढाई इंच का यहाँ पे शेप दिया जाता है कैप हाइट। तो कैप हाइट हमको कितना देना है यहाँ से ढाई इंच। और देखिए यहाँ से हमें डेढ़ इंच लेना है इस प्रकार से, और डेढ़ इंच यहाँ से छोड़ के ऊपर से आपको डेढ़ इंच छोड़ना है। देखिए हम यहाँ पे लिख दे रहे हैं, यहाँ पे हमने लिख दिया, यहाँ से आपको डेढ़ इंच छोड़ना है और यहाँ से ऊपर डेढ़ इंच सीधा रहेगा आपका। ये जो डेढ़ इंच है ये हमारी मार्जिन हो गई। और यहाँ से इस प्रकार से राउंड शेप देते हुए हमें यहाँ पे मिला देना है। और यहाँ पे जो चीज़ है हमारा ये आधा आधा इंच का ये शेप है, तो इस प्रकार से हमें शेप देना होता है। जब हम कपड़े कटिंग करते हैं तो बैक पार्ट कटिंग करते हैं, फ्रंट हमारा जब तैयार होता है स्लीव तो हम एक दूसरे पर रख के फिर फ्रंट का शेप दे देते हैं। अब देखिए आता है हमारा यहाँ पे दंड घेर। तो देखिए यहाँ पे दंड घेर हमने कितना लिया है, तेरह है। तेरह का हाफ कितना आएगा, साढ़े छः। आपका जो भी रहेगा गोलाई यहाँ पे उसका हाफ लेना है, उसके आगे आपको डेढ़ इंच मार्जिन छोड़ देना है। तो जो हम यहाँ से डेढ़ इंच ऊपर गए थे तो आपका जहाँ पे फिटिंग आ रहा है वहां से आपकी लाइन जाएगी यहाँ पे, और यहाँ से हमारा डेढ़ इंच छोड़ के इस कॉर्नर पे हमारा ये लाइन जाएगा, ये हमारा मार्जिन हो गया, ये हमारा एक कट के निकल जाएगा।
ये चीज़ जो है इस प्रकार से कट के निकल जाएगा। तो इस प्रकार से हमने स्लीव्स भी समझ गए। तो सखियों, ये जो डायग्राम हमने बनाए हैं, एक बार दो बार आप न्यूज़पेपर पे प्रैक्टिस कीजिए। जो लोग बिगनर्स हैं उनको ये प्रैक्टिस करना है, और हम तो बोर्ड पे समझा दिए, लेकिन ये यही चीज़ हम सेम आपको कपड़े पे भी बताएंगे कैसे कटिंग करते हैं। आज की क्लास में हमने सीखा two piece katori blouse का डायग्राम बोर्ड पे। अब हमारा दूसरा वीडियो आएगा इसका कपड़े पे कटिंग। तो तब तक आप लोग न्यूज़पेपर पे प्रैक्टिस कीजिए। अगर कुछ बात समझ में नहीं आया है उसको नोट कर लीजिए, आप नोट करके हमें कमेंट कीजिए। ठीक है, समझे, सीखे, सफल बने। मिलते हैं अगले क्लास में।